Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी डिज़ाइनर blouse. मैंने कल इसका श्रग आपके साथ शेयर किया था और काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद मैंने आपके लिए इसका blouse भी लेकर आई हूँ। So now let's get started. इसे blouse बनाने के लिए मैंने कपड़े को सबसे पहले सिंगल ही फोल्ड किया है इस तरीके से, क्योंकि हम सबसे पहले बैक का पोर्शन बनाएंगे। फिर उसके बाद जो लेंथ मैंने लिया है 16 इंच का, जो रेडी 14 इंच पर आएगा। फिर हम अपना कोई भी पुराना blouse के ऊपर प्लेस कर लीजिए एंड आधा इंच का मार्किंग छोड़ते हुए आर्महोल्स एंड साइड के फिटिंग का आप मेजरमेंट ले लीजिए। मेरा जो नेक होगा इस blouse का भी 2 इंच है, तो मैंने इसी blouse का नेक भी ट्रेस कर लिया है। शोल्डर को ट्रेस कर लीजिए एंड सभी मार्किंग एरियाज को कट कर लीजिए। सो इसे मैंने कट कर लिया है। इसे जब हम ओपन करेंगे तो ये इस तरीके का कुछ दिखेगा। अब हमें अपना जो फ्रंट का पोर्शन है उसे भी कट करना होगा। उसके लिए कपड़े को फोल्ड करके प्लेस कर लीजिए। जो बैक का पोर्शन है वो 2 इंच आगे रखिए फोल्डेड साइड से, क्योंकि फ्रंट की जो वो 2 इंच हमें मिलेगी वो बटन पट्टी की फोल्डिंग में काम आएगी। एंड बाकी का जो रेस्ट है उसे ऐसे ही ट्रेस कर लीजिए बैक की तरह। तो मैंने कर लिया है एंड मैंने कट भी कर दिया है। एंड उसके बाद हम अपने फ्रंट का पोर्शन लेंगे एंड यहाँ पर एक शेप देंगे नीचे की तरफ, जिसके लिए हमें Fabric को एक बार दोबारा फोल्ड करना होगा। फोल्ड करने के बाद फोल्डेड पार्ट पे हमें एटलीस्ट मैंने यहाँ पे 2.5 इंच का एक पॉइंट ड्रॉ किया है। आप अपने हिसाब से कट को इनलार्ज भी कर सकते हैं, 3 इंच का भी रख सकते हैं जितना आपको कट चाहिए। बट मैंने यहाँ पे किया है 2.5 इंच पर एक डॉट, इस उस डॉट लगा दिया एंड आगे की तरफ जहाँ पे ओपन साइड है वहाँ पे 1 इंच का एंड इस डॉट से इस तरीके से कर्व शेप में सिंपली ड्रॉ कर लीजिए एंड उस पोर्शन को सिजर के हेल्प से कट कर दीजिए। सो यहाँ मैंने कट कर लिया है। कट करने के बाद जब हम ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके का हमें Fabric रिसीव होगा। बहुत प्यारा सा पैटर्न वेस्ट की तरफ फ्रंट में बनेगा एंड बहुत खूबसूरत लगेगा। अब हमें बीच में से एक एक लाइन ड्रॉ कर देना होगा, जिससे हमारा जो blouse है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाए फ्रंट का, एंड उस पार्ट पे हम बटन पट्टी के लिए फोल्डिंग करेंगे। तो इस तरीके से मैंने कट कर रही हूँ। कट करने के बाद हमें इस तरीके से आधा इंच फिर आधा इंच Fabric अंदर डालते हुए दोनों साइड को हम फोल्ड कर देंगे। हमने एक्स्ट्रा इसीलिए लिया था ताकि हमें कोई बटन पट्टी एक्स्ट्रा अलग से ना ऐड करना पड़े, उसी में ही हम blouse को फोल्ड कर सके। सो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद हमें नीचे की तरफ इस तरीके की 2 इंच की मैंने पट्टी लिया है एंड उस लाइन में हम उस बाउंड्री में पट्टी को स्टिच कर देंगे एंड जब उसे फ्लिप करेंगे तो वो बाहर अंदर की तरफ निकलेगी। सो मैंने यहाँ कर दिया है एंड ये बैक के भी पोर्शन पे सिलाई लगा दिया है एंड फ्रंट के भी पोर्शन पे इस तरीके से वो पट्टी ऐड कर दिया एंड बटन होल के लिए भी मैंने जो है वो पट्टी फोल्ड कर दिया है, आगे तरफ कपड़े को फोल्ड कर दिया है। मैं यहाँ पे हुक लगाऊंगी। अब बैक के कपड़े को उसके ऊपर फ्रंट के कपड़े पे प्लेस कर लीजिए और शोल्डर का और साइड की फिटिंग दे दीजिए। आर्मोल्स को हेम कर लीजिए। सो मैंने यहाँ पे ये सब कर लिया है, blouse रेडी हो गया है। अब नेक की तरफ फ्रिल है तो फ्रिल लगाने के लिए जितना आपका नेक का राउंड है उसको मेजर कर लीजिए, उतनी पट्टी ले लीजिए एंड चौड़ाई लीजिए तीन इंच की। फिर उसको फोल्ड कर लीजिए एंड फोल्ड करते हुए इस तरीके की प्यारी प्यारी छोटी छोटी प्लीट्स दे दीजिए, एक सिलाई लगा दीजिए। सो मैंने यहाँ कर लिया है। इस पट्टी को अपनी नेक के अराउंड ओपनिंग पार्ट से शुरू कीजिए एक एंड सेकंड ओपनिंग पार्ट पे लाकर इसे एंड कर दीजिए। एंड ये जो नेक का पैटर्न है बनने के बहुत बहुत ज़्यादा प्रिटी एंड डिफरेंट लगता है। इस तरीके का पैटर्न वाला blouse आप बना सकते हैं एंड इसे बहुत ही अलग-अलग तरीके से वेयर कर सकते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको श्रग के लिए बताया है, बट आप इसे साथ भी इजीली वेयर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है, बहुत ज़्यादा स्मार्ट लुक देता है। अपने लिए इसे ट्राई कर सकते हैं। इसका tutorial तो आपने वॉच कर लिया है, कितना इजी और बहुत ही सिंपल मेथड से मैंने आपको बताया है कि कैसे आप इसे बना सकते हैं। I hope इसे पसंद किया होगा आपने। कल मैंने श्रग की वीडियो डाला था, आप सबने इसे बहुत पसंद किया, बहुत अच्छे कमेंट्स भी मुझे मिले। I hope आपको ये blouse की भी वीडियो पसंद आई होगी और इसे आप ज़रूर ट्राई भी करेंगे। सो अगर ट्राई करेंगे तो मुझे ज़रूर बताइएगा और कैसे बना है, और कोई डिफ़िकल्टी होगी तो कमेंट डाउन करके ज़रूर बोलिएगा। एंड उससे पहले मैं thanks करूँगी माधुरी राजपक्कर, ज्योति गौतम का। एंड अगर आपको भी मेरे चैनल में आके फीचर होना है, बस लाइक शेयर कमेंट कीजिए guys. Thank you so much for watching my channel. Bye bye, take.